हेलो एवरीवन, मेरा नाम पूजा मालविया है। मैं आप सभी का स्वागत Online Padhai पर करती हूँ। यहाँ पर आज हम डिस्कस करेंगे आंसर की आपकी आई है टीजीटी SCIENCE की। तो टीजीटी SCIENCE कक्षा 9 से 10 की आंसर की आज यहाँ पर मैं आपके साथ डिस्कस करूँगी। और जो ऑब्जेक्शन वाले क्वेश्चन हैं जिन पे आप आपत्ति उठाकर अपने नंबर को बढ़ा सकते हैं, तो इन क्वेश्चंस पे आप आपत्ति कर सकते हैं। मेरे पास यहाँ पर प्रूफ भी है, तो किन क्वेश्चंस पे आपको करना चाहिए किन पे नहीं करना चाहिए भी मैं डिस्कस करूँगी। तो चलिए सेक्शन को स्टार्ट कर देते हैं। ये सेक्शन काफ़ी लेट हो गया आपका क्योंकि बीच में फेस्टिवल पड़ गया था, तीज आ गई थी, गणपति का जो स्टार्टिंग स्थापना दिवस था, स्थापना थी, तो इस तरह से ये वीडियो थोड़ा लेट मिल रहा है, तो उसके लिए बहुत बहुत सॉरी आप सभी व्यूअर्स से जो कि इस चैनल से जुड़े हुए हैं। तो चलिए आज का सेशन स्टार्ट कर देते हैं। यहाँ पर प्रूफ के साथ मैं चीज़ें लेकर आई हूँ, तो आप इस पर विश्वास कर सकते हैं। चलिए आइए स्टार्ट कर देते हैं। Following is the appropriate use of cow dung. गाय के गोबर का उचित उपयोग निम्नलिखित में से है। तो गाय को गोबर का आपका आयोग ने इसका आंसर माना है ऑप्शन नंबर सी। देखो अब यहाँ पर आयोग का आंसर ये है ऑप्शन नंबर सी मैन्योर, ये आयोग द्वारा दिया गया आंसर है खाद। पर जो गाय गाय का गोबर होता है वो एज अ फ्यूल भी यूज होता है, ठीक है। तो गाय का गोबर एज अ फ्यूल भी हम यूज करते हैं, तो इसके हिसाब से यहाँ पर उत्तर करेक्ट होना चाहिए था आपका ऑप्शन नंबर डी। तो इस वाले क्वेश्चन को आप जरूर क्लेम करेंगे कि ये जो क्वेश्चन है कि आप जो गाय का गोबर होता है इसमें क्या-क्या काम हो सकता है, इसका यूज क्या है अप्रोप्रिएट। तो काउ डंग को तो हम फ्यूल की तरह भी यूज करते ही है ना, तो more than one of the above होगा इसका आंसर, ठीक है। तो इस पे आप ऑब्जेक्शन डाल सकते हैं। अभी इसकी NCERT की एज सच मुझे लाइन नहीं मिली है, पर मैं खोज रही हूँ, मैं आपको ज़रूर टेलीग्राम पे सेंड कर दूंगी। और ये इसका फ्यूल की तरह भी एक्ट करता है, यूज़ है इसका काउ डंग का, ये तो कंफर्म है, ठीक है। तो इसकी मैं आपको स्क्रीनशॉट खींच कर दे दूंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्या, the melting point of ice is, बर्फ का गलनांक क्या है। तो कुछ लोगों को कंफ्यूजन हो रहा है, तो यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर जो आयोग ने दिया था ये आपका ऑप्शन नंबर डी है, more than one of the above. अब ये ऑप्शन क्यों है, क्योंकि यहाँ पर आप एक NCERT की लाइन देख सकते हैं। क्या ये NCERT की कटिंग है? मैटर इन अवर सराउंडिंग वाले चैप्टर का लास्ट वाला सेक्शन आप देखेंगे नीचे कि kelvin is the SI unit of temperature, zero degree is equals to, देखो मतलब डिग्री सेल्सियस, अगर जीरो डिग्री सेल्सियस है तो ये आपका two seventy three point one five kelvin के बराबर है। तो ये दोनों चीज़ की वैल्यू क्या होती है, एक होती है। तो इसके हिसाब से यहाँ जो आपका आंसर हो जाएगा, क्या आंसर है आपका जीरो डिग्री सेल्सियस और आपका two seventy three point one five kelvin, ये दोनों सही उत्तर है। तो अगर ये क्या है नीचे वाला ना टू सेवेंटी थ्री केल्विन में दिया है और जीरो डिग्री सेल्सियस तो डिग्री सेल्सियस में दिया है, तो इसमें आप आपत्ति कितना भी करेंगे वो लोग नहीं मानेंगे, क्योंकि NCERT की यहाँ पर लाइन जो मैंने आपको ये दिखाई है, तो इसके हिसाब से more than one of the above आपका आंसर करेक्ट है, ठीक है। तो इसमें मत करिएगा ऑब्जेक्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, Which of the following elements are not in liquid state at room temperature. अब इसमें पूछा गया कौन सा लिक्विड टेम्परेचर पे नहीं होता है, ठीक है। तो कौन सा होता है लिक्विड एट रूम टेम्परेचर, तो कौन सा होता है, तो इसमें क्या हो जाएगा कि ब्रोमीन। ब्रोमीन क्या होता है, लिक्विड है, ये नॉन मेटल है, नॉन मेटल आपका है जो कि क्या होता है, जो कि आपका लिक्विड होता है रूम टेम्परेचर पे। तो निम्नलिखित में से कौन सा तत्व कमरे के तापमान पर तरल अवस्था में नहीं होता है, मैं यहाँ पर नहीं देखना है, तो कौन सा होता है आपका ब्रोमीन हो गया। फिर मेटल की अगर बात करी जाएगी तो मेटल में आपका हो जाएगा मरकरी, ठीक है। तो ये तो होते हैं। अब इसमें नहीं होता वाला केस हो गया क्या, सीजियम और गैलियम। क्यों नहीं होता, क्योंकि सीजियम और गैलियम दोनों का होता तो लो मेल्टिंग पॉइंट है, कम गलनांक है, ये आप जैसे ही पाम के ऊपर रखते हैं ये मेल्ट होने लगते हैं। तो आप यहाँ पर देखो NCERT के, NCERT की लाइनें मैंने यहाँ पर लिखी हुई है। ये क्लास टेंथ NCERT का मेटल एंड नॉन मेटल वाले चैप्टर से क्वेश्चन लिया गया है कि all metal except mercury exist as solid at room temperature, ठीक। फिर नेक्स्ट पॉइंट क्या है, you have observe that metals have high melting point but gallium and cesium have low melting points that these two melt if you kept them on the palm. तो जो पाम होता है ना उसका थोड़ा सा टेम्परेचर आपके रूम टेम्परेचर से ज़्यादा होता है, इसलिए क्या होता है ये मेल्ट कर जाता है। तो जब पाम पे रखते हैं तब ये मेल्ट करता है। तो इसके हिसाब से यहाँ पर आपका आंसर जो दिया है more than one of the above, आपका डी वाला ऑप्शन 81 का मैं चेक भी करती जा रही हूँ, डी वाला ऑप्शन नंबर करेक्ट दिया है जो कि आपको गैलियम और सीजियम के कारण है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। तो इसमें बिल्कुल भी मतलब आपत्तिजनक वाला क्वेश्चन नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, following activity takes place during burning of candle. मोमबत्ती जलाने के दौरान निम्नलिखित में से गतिविधि होती है। तो देखो इसमें कई लोग कंफ्यूज हो रहे हैं, क्या कंफ्यूज हो रहे हैं कि जब ये क्या है एक तरह से बर्निंग ऑफ अ कैंडल, क्या समझ रहे हैं, एक रासायनिक अभिक्रिया है। तो बिल्कुल सही बात है, ये एक केमिकल चेंज है, एक कमी केमिकल परिवर्तन है। अब ये केमिकल परिवर्तन होने के साथ साथ वो वो कैंडल जल भी तो रही है, जब वो कैंडल जल रही है, जब वो कैंडल जल रही है तो जलने से क्या है, मेल्ट हो रही है। अब जल रही है तो उसमें क्या हो गया, भौतिक परिवर्तन ना होकर क्या हो रहा है, रासायनिक परिवर्तन हो रहा है, और साथ ही साथ क्या हो रहा है उसमें बर्निंग भी हो रही है। तो क्वेश्चन नंबर 80 का ऑप्शन जो more than one of the above है, ये बिल्कुल सही उत्तर है आयोग द्वारा दिया गया, तो इसमें आप आपत्ति मत करिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ये क्वेश्चन देखो, ये क्वेश्चन बहुत लोगों को कंफ्यूजन में था। Metamerically segment body is present in following phylum. तो इसमें देखो सेगमेंटेड वाली बॉडी, तो सबसे पहले ये समझ लो कि मेटामेरिकली का मतलब और सेगमेंटेशन का क्या मतलब होता है। तो देखो in some animals the body is externally and internally divided into segments. इस तरह से कुछ सेगमेंट्स में ऐसे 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 सेगमेंट्स होते हैं, आपने अर्थवॉर्म के ऊपर देखा होगा, ठीक है। With a serial repetition of at least some organs, for example in earthworm, the body show this pattern and is called the metameric segmentation. तो उसका पूरा नाम ही होता है मेटामेरिक सेगमेंटेशन। तो इससे मेटामेरिक सेगमेंटेशन बॉडी क्या है, ये एक पूरा नाम है, ठीक है, समझ गया। अब ये फिनोमेना क्या होता है, मेटामेरिज्म इस फिनोमेना का नाम होता है। अब यहाँ पर है कि ये कहाँ कहाँ पाया जाता है, क्या है क्वेश्चन में कि ये कहाँ कहाँ मेटामेरिज्म आपका सेगमेंटेशन ये कहाँ कहाँ पाया जाता है, तो आपका ऑप्शन जो आयोग ने दिया है 95 का, ये आपको सिर्फ बी ऑप्शन दिया है, ठीक है ना। जस्ट अ सेकेंड, तो ये आयोग द्वारा ना सिर्फ बी में एनालिडा में दिया है। तो ये इस क्वेश्चन पे ना बिल्कुल आपत्ति करना, ये आपका ऑब्जेक्शन वाला क्वेश्चन है, इसलिए आपको कंफर्म ऑब्जेक्शन वाला क्वेश्चन है और इस पे मार्क्स मिलेंगे। तो यहाँ नंबर प्लस वन आप मानकर चलना कि यहाँ पर नंबर मिलेंगे जिसने भी इसको more than one of the above लगाया है, क्योंकि ये more than one of the above का आंसर है। अब देखो यहाँ पर हम कैसे देखेंगे, यहाँ देखो हमको क्या देखना है, हमको सेगमेंटेशन देखना है, ये वाला पोर्शन। अब देखो यहाँ पर किसमें किसमें एब्सेंट है, सब में एब्सेंट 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 दिख रहा है। प्रेजेंट किसमें देख रहे हैं, एनालिडा, ऑर्थोपोडा, बस फिर किसमें देख रहा है, कॉर्डेटा। ये तीन में इसमें प्रेजेंट दिख रहा है, बाकी सब जगह एब्सेंट दिख रहा है। तो इसका मतलब हमको एनालिडा और ऑर्थोपोडा दोनों में जो कि हमारे ऑप्शंस में दिया हुआ था, वहां पर हमको क्या देखना है, एनालिडा और ऑर्थोपोडा वहां पर दोनों में दिया है। और ये आपकी क्लास इलेवेंथ, I think eleventh की ही, इलेवेंथ, इलेवेंथ की ही है, हाँ इलेवेंथ की ही NCERT का ये टेबल है। तो इससे आप यहाँ पर इसको दिखाकर अपना नंबर जो है वो ले सकते हैं। एनालिडा और ऑर्थोपोडा दोनों में क्या होता है, प्रेजेंट होते हैं क्या, सेगमेंटेशन, ठीक है। एक साथ साथ आपको कॉर्डेटा में भी ये प्रेजेंट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं तो कंफर्म नंबर मिलेगा। अब देखो एक और एक क्वेश्चन आया कि all prokaryotes have a cell wall surrounding the cell membrane except in, निम्नलिखित को छोड़कर सभी प्रोकैरियोट्स में कोशिका झिल्ली के चारों ओर एक कोशिका भित्ति होती है। तो देखो इसमें क्या होता है ना, 96 वाले क्वेश्चन में आयोग ने जो आंसर दिया है वो सी दिया है। अब देखो सी नहीं होगा इसका, यहाँ पर भी इस, इस क्वेश्चन में भी आप अपना प्लस वन लेकर चलना, क्यों, क्योंकि यहाँ पर पीपीएलओ भी होगा। अब देखो यहाँ पर NCERT मैंने क्लास इलेवेंथ की देखी थी, उसमें कहीं पे भी माइकोप्लाज्मा और पीपीएलओ साथ में नहीं दिया है। जब ये साथ में नहीं दिया है इसीलिए आयोग ने इसको सिर्फ माइकोप्लाज्मा माना है। पर जितने भी आप आर्टिकल्स देखेंगे, आप गूगल पे सर्च करेंगे, आप विकिपीडिया देखेंगे, जगह जगह देखेंगे, वहां पर माइकोप्लाज्मा और पीपीएलओ दोनों एक ही चीज होती है, ये दिया हुआ है और ये होती भी है एक चीज। तो यहाँ पर आपका आंसर जो होना चाहिए वो करेक्ट आंसर होना चाहिए, तो ऑप्शन नंबर डी पर आयोग द्वारा दिया गया है आंसर माइकोप्लाज्मा, तो यहाँ पर आप इस क्वेश्चन पे आपत्ति जरूर उठाएंगे, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। द जीनस पैंथेरा इंक्लूड्स, अब जीनस पैंथेरा में क्या क्या हो जाते हैं, तो देखो पैंथेरा में सब हो जाते हैं आपके, Panthera leo, Panthera pardus, Panthera onca, फिर आपका पैंथेरा अनकिया, फिर पैंथेरा टाइग्रिस। तो इसके हिसाब से lion, leopard, jaguar, snow leopard और टाइगर सब जो है वो पैंथेरा जीनस के हैं। अब यहाँ पर पैंथेरा जीनस इंक्लूड्स पूछा गया है, तो इसमें क्या हो जाएगा आपका 93 का क्वेश्चन, किसी ने पूछा था ये मुझसे पर्सनली टेलीग्राम पे मैसेज करके, तो यहाँ पर more than one of the above इसका करेक्ट उत्तर है। क्यों आपका क्या हो गया, क्योंकि यहाँ पर लायन भी है इसमें, लेपर्ड भी है, वुल्फ नहीं होगा, तो इन दोनों के हिसाब से ये आपका करेक्ट उत्तर है और जो कि आयोग ने भी इसका उत्तर यही दिया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लें, which of the following is not a connective tissue. अब कौन सा कनेक्टिव टिश्यू नहीं है, तो ब्लड हमारा कनेक्टिव टिश्यू होता है, कार्टिलेज हमारा कनेक्टिव टिश्यू होता है। 100 वाला क्वेश्चन है ये।
और स्किन, स्किन हमारा एक तरह से एपिथेलियल टिश्यू होता है, स्किन एपिथेलियल टिश्यू। अब स्किन एपिथेलियल टिश्यू है तो इसके कारण ये आपका ऑप्शन नंबर सी जो है वो करेक्ट उत्तर है और ये इसके हिसाब से आपका आयोग ने भी इसका आंसर सी दिया है, तो आप इस सी वाले उत्तर पे ही जाएँगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, children under the age of five can hear up to. तो इस क्वेश्चन पे बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो रहे हैं कि जो मानव की रेंज होती है हियरिंग की वो क्या होती है आपकी, वो होती है आपकी ह्यूमंस की अगर मैं बात करूँ ह्यूमंस की तो ये होती है आपकी बीस हर्ट्ज से लेके बीस हजार हर्ट्ज तक, किलो हर्ट्ज तक, ठीक है, ये ह्यूमन की रेंज होती है। पर यहाँ पर जो फाइव ईयर का बच्चा है under the age of five, यहाँ पर वो up to twenty five kilo hertz भी सुन सकता है, ये करेक्ट ऑप्शन है। और एक सौ तेरह का ऑप्शन आपके आयोग ने भी ऑप्शन नंबर थ्री दिया है, करेक्ट दिया है, ठीक है। तो इसको ना मैं यहाँ पर स्क्रीनशॉट भी लिया हुआ है रेंज ऑफ हियरिंग, जो कि आपके क्लास नाइन्थ NCERT साउंड के चैप्टर का लास्ट पोर्शन है, लास्ट पोर्शन नहीं बीच का पोर्शन है, सॉरी। ऑडिबल रेंज, वहाँ पर रेंज ऑफ हियरिंग दिया हुआ है। The audible range of sound for human beings is twenty hertz to twenty thousand hertz, ठीक है। अब यहाँ पर नेक्स्ट लाइन देखो बहुत इंपॉर्टेंट है, children under the age of five and some animals such as dog can hear up to twenty five kilo hertz, ठीक। तो यहाँ पर ये लाइन दी है, इस लाइन की वजह से ये आंसर आपका कितना हो जाएगा करेक्ट। अगर ये NCERT जिसने पढ़ी होगी ना, और हम लोग ने भी किया था ये, तो ये अगर देखा होगा तो आपने ये क्वेश्चन को ठीक किया होगा, ठीक। चलो आ जाओ, तो इसके हिसाब से यहाँ पर 25 किलो हर्ट्ज जो था वो करेक्ट उत्तर है, तो इसमें बिल्कुल भी ऑब्जेक्शन मत करिएगा कि ये आपको नंबर नहीं देंगे। नेक्स्ट बात कर लेते हैं क्या, which part of human ear vibrates in response to sound from external source. मानव कान का कौन सा भाग बाहरी स्रोत से आने वाली ध्वनि की प्रतिक्रिया में कंपन करता है? तो देखो इसमें क्या हो जाएगा ना, एक्सटर्नल ईयर तो ध्वनि लेता है, कॉक्लिया, कॉक्लिया क्या होता है आपका फ्लूइड होता है उसमें फिल्ड, और ये क्या काम करता है सेंस ऑफ हियरिंग का, इसका बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल होता है। अब यहाँ पर पूछा है कि कौन सा ऐसा भाग है ह्यूमन ईयर का vibrates in response to sound from external source. मतलब मान लो यहाँ पे ये आपका कान है इस तरीके से और ये आपका कैनाल है, तो यहाँ से जब कोई ध्वनि आ रही है अंदर, तो इसके ध्वनि के अंदर एक्सटर्नल सोर्स से अंदर आने से कौन सा ऐसा भाग है जो कि जिसको कंपन करता है, और कंपन करने से आवाज आती है, क्योंकि आवाज कैसे प्रोड्यूस होती है वाइब्रेशन से। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका टिम्पैनिक मेम्ब्रेन, ठीक है, कॉक्लिया नहीं होगा, कान की झिल्ली, ये करेक्ट उत्तर है, बिल्कुल सही है। और आपका आयोग ने भी 114 का यही आंसर माना है। अब देखो इसमें क्या हो जाएगा, देखो यहाँ पर मैंने इसलिए पूरा पूरा NCERT की।
बुक मतलब NCERT ना क्लास नाइन्थ का लास्ट जो टर्म में मतलब साउंड के चैप्टर में लास्ट में दिया हुआ है बिल्कुल ये। The outer ear is called the pinna. It collects the sound from the surrounding. The collected sound passes through auditory canal. ये पिन्ना है और ये ऑडिटरी कैनाल है, ठीक है। At the end of auditory canal there is a thin membrane called the ear drum. अब यहाँ पे इसके अंदर यहाँ पर क्या प्रेजेंट होता है ऑडिटरी कैनाल के, ये आपका एरिया हो जाता है, ये वाला एरिया ईयर ड्रम, ठीक है, ईयर ड्रम और tympanic membrane. When a compression of the medium reaches the eardrum, the pressure on the outside of the membrane increases and forces the eardrum inward. The ear main आपको क्या देखना है, the eardrum moves outward when the rarefaction reaches. In this way the eardrum vibrates. तो मतलब वाइब्रेट कौन कर रहा है, ईयर ड्रम। और ईयर ड्रम का दूसरा नाम क्या है, tympanic membrane. The vibrations are amplified several times by three bones. आपको इन बोन्स की वजह से क्या है, वाइब्रेशंस एम्पलीफाई कर जाते हैं, ठीक। तो ये जो मेन चीज थी आपकी, in the inner ear the pressure vibrations are turn into electrical signals by cochlea. और कॉक्लिया का काम क्या है कि इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट कर देता है। तो आपको मेन की चीज क्या देखनी है, आपको मेन चीज देखनी है कि कौन सा वाइब्रेट कर रहा था। तो वाइब्रेट करने के लिए क्या है, यहाँ पर साफ साफ लिखा है the ear drum move outward, in this way the ear drum vibrates. तो ईयर ड्रम जो है वाइब्रेट करता है, तो कौन सा भाग वाइब्रेट करता है आपका, तो ईयर ड्रम वाइब्रेट करता है। तो आंसर आपका टिम्पेनिक मेम्ब्रेन, जो कि आपका दूसरा नाम होता है किसका, ईयर ड्रम का, ये करेक्ट उत्तर है, ठीक है, कान की झिल्ली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the disease, uh, sorry, the this decrease of ozone layer has linked to the use of. अब देखो 118 का जो क्वेश्चन का आंसर है वो ऑप्शन नंबर डी है। अब ऑप्शन नंबर डी क्यों है, क्योंकि यहाँ पर आपका उत्तर क्लोरोफ्लोरोकार्बन और हाइड्रोफ्लोरोकार्बन्स आपके दोनों ठीक होंगे। पर जब मैंने NCERT सर्च कर रही थी तो मुझे एच सी एफ सीज कहीं नहीं दिखा, क्लास ट्वेल्थ की NCERT में भी नहीं दिखा था, और उसमें सिर्फ क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स की बात की गई थी। पर अगर गूगल की सर्च करेंगे तो वहाँ पर एच सी एफ सीज के बारे में भी बात की गई है। तो आयोग ने इसका आंसर आपका more than one of the above किया है और आपने भी इसका answer more than one of the above ही किया होगा, तो इस पर भी आपत्ति मत उठाइएगा, ये भी आपका करेक्ट उत्तर है। Which of the following process the carbon returns to the atmosphere as CO2? निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया द्वारा कार्बन CO2 के रूप में वायुमंडल से लौट आती है? तो ओ 119 का आंसर आप बिल्कुल इसको चैलेंज करिएगा। यहाँ पर मैंने कटिंग भी लगाई है, यहाँ पर आयोग ने दिया है रेस्पिरेशन आंसर, तो ये आयोग द्वारा आंसर दिया गया है, पर यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा करेक्ट उत्तर जो होगा वो more than one of the above होगा, क्योंकि यहाँ पर डिकेड ऑर्गेनिज्म भी इसका आंसर होगा। यहाँ पर NCERT की लाइन है जो कि मैं आपको दिखाने जा रही हूँ, ठीक है। तो इस पे भी आप आपत्ति जरूर जताएंगे। यहाँ देखो आप, यहाँ पर क्या दिया हुआ है, कार्बन साइकिल है, ये आपकी क्लास इलेवेंथ, क्लास इलेवेंथ नहीं क्लास ट्वेल्थ में है ये बुक में। देखो कार्बन साइक्लिंग।
कहाँ पर आपको ये आपको इकोसिस्टम में कार्बन साइकिल को देखना है। जैसे सेकंड मार्कर चेंज कर दूं, carbon cycling occurs through atmosphere, ocean, a considerable amount of, देखो यहाँ से आपको देखना है, a considerable amount of carbon returns to atmosphere as CO2 through respiratory activities. तो पहला कैसे हो गया आपका, रेस्पिरेशन के थ्रू कार्बन वापस आ गया। दूसरा क्या है, respiratory activities of producers and consumers, decomposers also contribute substantially to CO2 pool by process of waste material and dead organic matter of land and oceans. तो यहाँ पर आपको दो पॉइंट देखने को मिले। पहला देखा आपने कि रेस्पिरेटरी एक्टिविटीज की वजह से, और दूसरा आपने रेस्पिरेटरी एक्टिविटीज और दूसरा आपने देखा क्या कि जो आपके डिकम्पोजर्स हैं, ठीक है, ये भी वापस से क्या करते हैं, ये भी CO2 को वापस करते हैं dead organic matter of land and ocean. तो इसके हिसाब से आपका रेस्पिरेशन और आपका जो दूसरा ऑप्शन है डिकेड ऑर्गेनिज्म, ये दोनों इसका उत्तर करेक्ट है। और जो सॉरी ये नहीं रेस्पिरेशन, तो ये दोनों आपका सही उत्तर है। तो इसके हिसाब से आपका आंसर होना चाहिए डी। इसको चैलेंज करो, इसमें नंबर मिलेंगे। तो मेरे ख्याल से अभी तक तीन क्वेश्चन हो गए जो कि चैलेंजिंग वाले हो गए। अब देखो एक और क्वेश्चन 135 क्वेश्चन का 135 क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा उत्सर्जन में रंध्र का कार्य नहीं करता? मतलब आपको स्टोमेटा जो है वो एक्सक्रीशन का काम नहीं करता। तो देखो स्टोमेटा का एक्सक्रीशन का काम क्या होता है, तो स्टोमेटा का काम क्या होता है अगर देखा जाए तो गैसेस को एक्सचेंज करता है, ठीक है, वाटर बैलेंस को मेंटेन करता है, ठीक। अब इसमें क्या बात हो रही है, ये स्टोमेटा का सिंपल स्टोमेटा का काम है, पर यहाँ पर क्या बात हो रही है कि स्टोमेटा इन एक्सक्रीशन, यहाँ पर एक टर्म दे दिया कि जब उत्सर्जन प्रणाली है उसमें स्टोमेटा रंध्र का कौन सा काम नहीं होता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो नहीं होता है वो क्या हो जाएगा, more than one of the above. अब देखो क्यों, removing carbon dioxide, carbon dioxide को रिमूव करना, तो ये जो है आपका ये एक तरह से ब्रीथिंग वाला प्रोसेस होता है ना, कार्बन डाइऑक्साइड को इनहेल करना, फिर सॉरी ऑक्सीजन को इनहेल करना, कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ना, तो ये प्रक्रिया आपकी किसमें आ जाती है, अगर एक प्रॉपर बायोलॉजी को समझा जाए तो ये एक आपका ब्रीथिंग प्रोसेस है, ठीक है। तो ये हो गया आपका ब्रीथिंग प्रोसेस। अब इसमें इसमें ये आप नहीं बोल सकते कि ये एक्सक्रीशन का पार्ट है, ये एक ब्रीथिंग सांस लेने की प्रक्रिया है, तो ये आपका बिल्कुल नहीं होगा। नेक्स्ट बात करें रेगुलेटिंग ऑफ वाटर बैलेंस, तो ये बात बिल्कुल सही है कि मैं स्टोमेटा के काम कर, सिर्फ स्टोमेटा के काम कर रही हूँ जिसमें एक्सक्रीशन का पार्ट नहीं है, तो ये क्या होगा रेगुलेटिंग वाटर बैलेंस, तो ये बात ठीक है कि ये एक्सक्रीशन का काम है। फिर ये आपका हो गया। अब यहाँ पर क्या पूछा है कि कौन सा नहीं है, तो इसके हिसाब से आपका उत्तर क्या हो जाएगा, एक तो ये वाला होना चाहिए जो नहीं है, ये आपका ब्रीथिंग प्रोसेस है, और दूसरा एब्जॉर्बिंग ऑफ न्यूट्रिएंट्स, तो आपका आयोग ने भी इसका आंसर यही दिया है more than one of the above, तो ये करेक्ट है, इसमें आप बिल्कुल भी विवाद मत खड़ा करिएगा, ये बिल्कुल सही उत्तर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, देखो अब यहाँ पर भी बहुत लोगों को कंफ्यूजन था और 137 का आंसर आयोग ने डी दिया है। यहाँ पर आप वापस से क्या करेंगे, अपने को ऑब्जेक्शन क्रिएट करेंगे तो एक चौथा मतलब चार नंबर आप लोग को फ्री मिल रहे हैं, ये समझ लो, ये ये सब क्वेश्चंस को ऑब्जेक्शन कर दो और जिनके जिन्होंने टिक सही किया होगा ना उनको नंबर मिल जाएँगे। वेजिटेटिव प्रोपगेशन फाउंड इन, आपका वेजिटेटिव प्रोपगेशन कहाँ पाया जाता है, तो इसका आंसर सिर्फ हो जाएगा क्या, ब्रायोफाइलम। स्पायरोगैरा नहीं होगा, राइजोपस नहीं होगा। राइजोपस में स्पोर फॉर्मेशन होता है, अभी NCERT की लाइन में दिखाऊँगी। स्पायरोगैरा में आपका फ्रैगमेंटेशन होता है, ठीक है। चलो आओ देख लेते हैं। तो देखो स्पोर फॉर्मेशन आपका कहाँ हो रहा है, यहाँ पर साफ लिखा है स्पोर फॉर्मेशन इन राइजोपस, और ये आपका पूरा इसकी प्रक्रिया दी हुई है, ठीक है। अब नेक्स्ट देखो, ये आपका फ्रैगमेंटेशन कहाँ हो रहा है, फ्रैगमेंटेशन जो होता है आपका स्पायरोगैरा में होता है, ठीक है। तो ये दोनों चीजें क्या हो गई, फ्रैगमेंटेशन और क्या हो गया आपका, ये वेजिटेटिव प्रोपगेशन के अंदर नहीं आया है ना। अब देखो वेजिटेटिव प्रोपगेशन के अंदर एग्जाम्पल क्या दिया NCERT के टेक्स्ट बुक में, आपका क्लास टेंथ में है ये, leaf of bryophyllum with buds. तो ये आपका वेजिटेटिव प्रोपगेशन, इसलिए मैंने पूरी पूरी NCERT की पूरी पूरी वो लगाई है, समझ रहे हैं ना। 117 पेज नंबर पे वेजिटेटिव प्रोपगेशन स्टार्ट है, ठीक है। और 7.5 फिगर आपका, 7.5 फिगर आपका इसी वेजिटेटिव प्रोपगेशन का पार्ट है NCERT का। तो ये आपको लीफ ऑफ ब्रायोफाइलम में क्या दिखा रहे हैं, वेजिटेटिव प्रोपगेशन दिखा रहे हैं। तो इसका मतलब वेजिटेटिव प्रोपगेशन हुआ किसमें, आपका लीफ ऑफ ब्रायोफाइलम में हुआ। तो ये देखो NCERT की पूरी 117, फिर ये अगला अटैच पेज, इसके बाद ही आएगा ये वाला 118 पेज। तो यहाँ पर इसमें आप ऑब्जेक्शन करिए और यहाँ पर आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट उत्तर, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। ये आपका है which of the following rule is used to identify direction of current induced in a wire moving in a magnetic field. चुंबकीय क्षेत्र में घूम रहे तार में प्रेरित धारा की दिशा पहचानने के लिए निम्नलिखित में से किस नियम का उपयोग किया जाता है। तो यहाँ पर एम, आ, आयोग ने 142 का आंसर दिया है मेरे ख्याल से बी। तो यहाँ पर भी आप आपत्ति लगाएँगे तो आपका पाँच क्वेश्चन हो गए, ये भी ये आपका आयोग द्वारा दिया गया है, ठीक है। और आपका आंसर क्या हो जाएगा, ठीक आपका आंसर हो जाएगा सी वाला option, right thumb hand thumb rule. आइए मैं आपको इसको, ये आपका करेक्ट उत्तर होना चाहिए इसका, ठीक है, ये आपका करेक्ट उत्तर है, इस पे भी आप ऑब्जेक्शन करेंगे। देखो यहाँ पर राइट हैंड थंब रूल है, राइट हैंड थंब रूल दिख रहा है आपको। देखो इसमें क्या लिखा है, a convenient way to find of finding the direction of magnetic field. हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है कि which of the following rules, कौन सा सा रूल है use to identify direction of current induced in a magnetic field. Direction of current हमें देखना है, ठीक है। आओ देखो लाइन लिखी है यहाँ पर, field associated with a current carrying conductor, ठीक। तो ये देखो राइट हैंड थंब रूल दिख रहा है, राइट हैंड थंब रूल, इसमें करंट की दिशा ये है, मैग्नेटिक फील्ड ये है, करंट नीचे है तो मैग्नेटिक फील्ड इस तरीके से घूम रही है, करंट नीचे की तरफ है। Imagine that you are holding a current carrying straight conductor in your right hand such that the thumb points toward the direction of the current. Then your fingers will wrap around the conductor in the direction of field.
of magnetic field as shown. This is known as right hand thumb rule. इसको राइट हैंड थंब रूल ही बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर आपका इसके हिसाब से क्या होना चाहिए, ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट उत्तर होना चाहिए, जो कि आप लोग ने लगाया होगा क्योंकि आप पढ़ के गए थे। तो आयोग से इस वाले क्वेश्चन का भी आप मार्क्स पूछ सकते हैं और ले सकते हैं। अब देखो एक ये क्वेश्चन है जो कि बहुत लोगों को कंफ्यूजन था, two magnetic field lines intersect. तो कभी भी दो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस, जैसे कि ये आपकी चुंबक है और चुंबक से निकलने वाली इस तरीके से मैग्नेटिक फील्ड लाइंस होती हैं, इस तरह से इस तरह से निकल रही होती हैं, तो ये क्या होती हैं, ये कभी भी क्या है एक दूसरे से इंटरसेक्ट नहीं करते। एक नॉर्थ पोल हो गया, एक साउथ पोल हो गया, कभी भी इंटरसेक्ट नहीं करती है, किसी भी सिचुएशन में इंटरसेक्ट नहीं करती है। तो एट न्यूट यहाँ पर 141 का आंसर जो आयोग ने दिया है वो ई दिया है, ये करेक्ट उत्तर है कि कहीं पे भी इंटरसेक्ट नहीं करती हैं। NCERT की लाइन भी है यहाँ पर कि magnetic field is a quantity direction. फिर आपका देखो यहाँ पर ये है कि the thus the magnetic field lines are in closed curves. फिर देखो इधर पे कि the relative strength of magnetic field is shown by the degree of closeness of the field. The field is stronger. No two field lines are found to cross each other. कितने यहाँ पर क्या बात हुई है कि the field is stronger, that is the force of acting on the poles of and the magnetic place in a greater when the field lines are crowded. अगर फील्ड लाइंस क्राउडेड है तो मतलब उसमें मैग्नेटिक और जो आपकी स्ट्रेंथ है वो ज़्यादा होगी, पर नो टू फील्ड लाइंस, यहाँ पर लाइन है कि no two field lines are found to cross each other, ठीक है। तो ये कभी भी मिलती नहीं है। तो इतने ही क्वेश्चन थे मेरे हिसाब से, जो कि आप इसमें कुछ ऐसे क्वेश्चन हैं जिसमें आपको कंफ्यूजन है और कुछ ऐसे क्वेश्चन जिसमें कि आप पूरा पूरा ऑब्जेक्शन लगा सकते हैं, जो कि यहाँ पर टोटल पाँच क्वेश्चन निकल कर आए हैं, ठीक है। तो इसमें ज़रूर ऑब्जेक्शन क्रिएट करिएगा। और जो आपका एक फर्स्ट वाला क्वेश्चन जो मैंने बोला था कि मैंने इसको मैं खुद खोज रही हूँ उसको, और मैं आपको ये टेलीग्राम तक पहुँचा दूंगी। ये फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, जस्ट अ सेकेंड, आंसर आपका ये करेक्ट है, ये मोर अप्रोप्रिएट वाला, तो आपका फ्यूल और मैन्योर दोनों होगा, ठीक है। तो इसको मैं, इसका भी मैं खोज रही हूँ, इसको मैं आपको पहुँचा दूंगी आप तक। और प्लस इन क्वेश्चंस पर ऑब्जेक्शन करिए। और नेक्स्ट वीडियो आपका मैं सिर्फ पांच क्वेश्चन जो है उनको ले, ले आकर दूंगी कि इन क्वेश्चन पे ही आपको करना है ऑब्जेक्शन, जो कि आपको मार्क्स मिल जाएंगे, तो आपके मार्क्स ज़रूर बढ़ेंगे। तो बिल्कुल फ्री होकर आप इन क्वेश्चंस पे ऑब्जेक्शन करिए, ठीक है। Till then thank you so much watching this video, thank you.